हे गाइस, तो आज मैं आपके साथ अपना summer skin care routine कर रही हूँ, जिसमें आपको मैं step by step बताऊँगी कि मैं क्या क्या लगाती हूँ जिससे मेरी स्किन अच्छे से हेल्दी दिखती है। सबसे पहले मैं यहाँ फेस वॉश लगा रही हूँ। फेस वॉश के लिए मैंने ये एवर यूथ का नीम फेस वॉश लिया है, क्योंकि मुझे पिंपल्स बहुत होते हैं और ये मेरी स्किन पे अच्छे से सूट करता है और मेरे पिंपल को भी कम करता है। तो ये ना जब से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ तो मेरी स्किन पे पिंपल आने बहुत कम हो गए हैं। तो मैंने अच्छे से अपने पानी से इसको वॉश करके अच्छे से मैं इसको क्लीन कर ले रही हूँ। अब क्लीन करने के बाद हमारी नेक्स्ट स्टेप आती है, वो है ये टोनर। तो टोनर हमें बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए, टोनर हमें ज़रूर लगाना चाहिए गाइज़। लोग टोनर नहीं लगाते हैं, तो मैं टोनर के लिए यहाँ गुड वाइब्स का ग्रीन टी टोनर ले रही हूँ गाइज़। बहुत अच्छा वाला टोनर है ये, एक्ने और पिंपल के लिए ही होता है। और हर वीडियोस में आप मेरा यही वाला टोनर देखते होंगे क्योंकि ये मेरा फेवरेट टोनर है। तो then अब मैं यहाँ सीरम लगा रही हूँ। सीरम के लिए मैंने ये बायोटिक का एडवांस आयुर्वेदा सीरम लिया हुआ है गाइस। बहुत अच्छा वाला सीरम है। सीरम भी हमें बिल्कुल स्किप नहीं करना चाहिए, हमें डेली सीरम लगाना चाहिए। सीरम लगाने से क्या होता है, हमारी स्किन अच्छे से स्मूथ हो जाती है और
और स्किन भी हमारी हेल्दी होती है इससे।
तो सीरम लगाने के बाद अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ ये निविया का soft vitamin E light moisturiser. बहुत अच्छा वाला मॉइस्चराइज़र है गाइस, बिल्कुल भी आपके स्किन पे ये चिपचिपा नहीं लगेगा, क्योंकि समर है और समर में स्किन हमारी वैसे ही बहुत oily लगती है। तो हमें बहुत अपनी स्किन को ध्यान में रखते हुए ही हमें मॉइस्चराइज़र लगाना चाहिए और मॉइस्चराइज़र भी हमें स्किप नहीं करना चाहिए गाइस। आपकी जैसे स्किन टाइप्स हो उसी के अकॉर्डिंग आपको मॉइस्चराइज़र लेना चाहिए। तो मेरे स्किन पे बहुत अच्छे से सूट करता है। तो आप देख रहे होंगे कितनी अच्छे से स्मूथ दिखने लगी है। अब मैं यहाँ न्यूट्रोजेना का सनस्क्रीन ले रही हूँ गाइस, बहुत अच्छा वाला सनस्क्रीन है। तो सनस्क्रीन पे हमें बिल्कुल स्किप नहीं करना चाहिए। लोग बोलते हैं कि हम बाहर जाते हैं तब सनस्क्रीन लगाते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप घर में रहते हैं तब भी आपको सनस्क्रीन लगाना चाहिए, क्योंकि मेरी जैसी जो हाउस वाइफ होती हैं, गैस पे भी काम करती हैं, जिससे हमारी स्किन पे हीट लगता है तो वो भी हमारे स्किन को नुकसान पहुंचाता है। तो हमें सनस्क्रीन ज़रूर से ज़रूर लगाना चाहिए गाइस। तो अब मैंने अपने स्किन पर अच्छे से सनस्क्रीन लगा ली है और इसको लगाने के बाद आप देख रहे होंगे मेरा फेस अच्छे से ग्लो कर रहा है। Then अब मैं यहाँ अपने होंठ को मॉइस्चराइज़र करूँगी। तो इसके लिए मैंने निविया का लिप बाम लिया हुआ है गाइस। आप बिल्कुल भी ना भूलें लिप बाम लगाना। तो गाइस कैसा लगा आपको मेरा आज का ये वीडियो? अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Bye bye.